कड़ी पकोड़ी बनाई एक नए तरीके से नए अंदाज से कम मसाले में बहुत बढ़िया और टेस्टी बनता है अब चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं असला अलेकुम मायोट्य फैंबली कैसे आप सब उम्मित करती हूं कि आप सब ठीक होंगे आज हम अपने किचन में बनाने वाले हैं कड़ी पकोड़ी इसकी रेसेपी आप लोक के साथ सेयर करते हैं कि हम खारे मसाले में बहुत मज़े का टेस्टी बनता है इधर हमने एक बड कि अधि मैं पहले पहले ये मसाला आपीस लेतेह यहीं अधर हमने अधी हरी मिर्ची लिया में ही रजञा रशन के खूब सारी हरी धनिया तो को सारी न गूझ थोंड़ सारे जानिया है आई अट चाहिए ऊच्छे सम पहले कीशिया रेनिदे चिशिया उा सियोग मनि और दन के मिधियम साइज का प्यास बारी कहा है चैनल के आच्छे पारा अलगा से लगे दाला है हैं इस ना आट कर देनगे हैं जादा नहीं दो दुद्धा इसमें अधिक दिया है यार्धा चम्मज घंडि पॉडर कि एक चोथा ही चम्मज नमक लेंगे इसको एड़ कर देनां क्यो के थोड़ा थ्थोड़ा पानी कि अएट करेंगे मैंिनें हम फिल्चक से रावे लेट कि मैं या दाल नहीं रखना हुआ में तसके दल्का अपरेक हम अच्छी है से इसको अब पार सूर्य के लिए डेश्ट पे अगंगे आगए हमारा जब दो हम पहलग है तर दो कर देख ड़ानी में अधर हमारा अच्छे से गरम हो जाएगा फिर हम प्रकॉडी बनाना स्टार्ट करेंगे दो अब तेल अच्छे से गरम हो गया है गैस के फ्लेम को हम पर रख दें और परेकिए हमने बेशन ले लिया है अपना पकोडी वाला छोटी-छोटी पकोड़ी तेरों में डालते जाएंगे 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 कोड़ी हमारा एक तरफ से अच्छे से हो गया है बहुत इसको पलट लेना है एक तरफ से हो गया है तो इसको हम पलट के दूसरी साइड से भी पका देते हैं कोड़ी निगाल देते हैं पकोड़ी को निकाल लेते हैं यह देखिए बहुत ज़्यादा हमको इसको लाल नहीं करना है कि अज़ाएं में ग्रेवी बनाएंगे तो तेल हमारा जादा है तेल को निकाल लेते हैं अज़ाएं अज़ाएं मेथी दाना लेंगे इसको आड़ कर देंगे बढ़ार में कि अधियें कि इसमें हमने आड़ कर दिया है इसमें हम एड़ करेंगे आदा चप्राइब यस सब्सक्राइब आदा चम्मच अंधि सब्सक्राइब एक चम्मच गरम मसाला पॉड़र दो मिनट अच्छे से इसको मसाले को भूंग रेते हैं अब इसमें हम दो चम्मच बड़े बेशन एड़ करेंगे और इसको भी अच्छे से भूंग लेते हैं और मसाले को अच्छे से भूंग लिया है अब इसमें हम एड़ करेंगे पानी करेदू लगाएंगे इसको अच्छे से चला देंगे इसमें जितना आपको जैसे ग्रेवी चाहिए आप उसमें रख सकते हैं आप ग्रेवी को छोड़ देंगे उबालाने के लिए गालाने तो यह हम थोड़ा सा फस्ट कीया है शाद करीको थोड़ा सा पकने देंगे तो हम जब करीआ लूचे को दो से तीनए मिनयट पकने देंगे कड़ी को पकते हुए दो से तीन मिनट हो गया है अब सारी जो पकोडिया थी इसमें हम दीरे-दीरे करके आइड कर देंगे कड़ी पकोड़ी हमारी यह बन गई है बहुत मज़ेका और जंदी बनता है कम मसाले में बहुत ज्यादा टेस्टी होता है अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर जरूर करें आप मिनते एक अच्छी सी नई रेसिपी के साथ जब तक अबना ख्याल कि अच्छी दूम में अद्रके अल्ला हाफीज